स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिप अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे एक नौनपात्र अवलोकन छे के स्वाराज पहला बारत मां जेटला सिक्षन ना प्रियोगों थेया छे एटला स्वाराज पच्छी न थी थेया श्यूं गांधिजी रविंद्रनात श्यूं श्री अर्विन के बिजा अनेक लोको दे आनान सहरस्वती ने बिजा अनेक ए बद आये जे प्रियोगों के रिया एमा गुजरात मां जे बहुत नौन पात्र प्रियोग करनार एक प्रियोग बीर केलोणी कार ते नानाभाय बट्ट ए स्वार केलोणी माँ समरपन केरू केलोणी जाने यमने उपाश्य देऊ तो, एटले केलोणी ने माटे यमने जे प्रियोगों के रहा, केलोणी ने माटे अनेक प्रकार ना विरोधोस्वन के रहा, ये बधानू आलेखन, यमने साथियो ना केवा थि, के नानाभए, तमे तो जीवन भर आबदू काम केरू, जीवन ना बिलकुल उत्रार्थ माँ, अने ए आत्मकथानू नाम पन बहुँछ विशिष्ट छे, गड़तर अने चणतर, आम तो बहुँद नजीक ना शब्दों लागे छे, पाण एमा एक सुचन छे, के जेम जेम संस्थानू चणतर थतू जाए, येले के संस्था विश एने स्थापनार, एने चलावनार, एनो जे संचालक होए, नियामक होए, मुख्यमानस होए, एना आत्म तत्वनू पन घड़तर थया करू जीए, एटले एक जिगे येमने बहुँछ सरस्कयू छे, के संस्थानू दे जेम जेम मोटो थतो जाए, तेम तेम एनो आत्मा पन म जीए, आ अर्तम, एभी एक असाधान आत्मा कतााचा, के जये के nalी कार्नी आत्मा कताचाछे, एटले आनू उप शिर्षक, घड़तर ने चनतर हो तो ।ौ आमनू शिर्षक छे पड़िके हमनू उप शिर्षक पन छे, के एक के लीकार्नी अनुभोव कताचाचा, एक लीक कारे काया प्रियोगो केरा, किवरी ते काम केरू, किवरी ते साथियो मिलवा, किवरी ते संस्थानो विकास केरू, किवरी ते एक पची बीजी, बीजी पची, त्री विक्रम कई शकाए, जे वामन ना त्रण पगला आता, एम नानाभाय पणे ना जिवनमा त्रण संस्थाव पनी स्थापना करी। ए बधानू जे अनुभव रशित बयान छे। अत्यंत रशिकृते आने उमाशंकर जोशिये नानाभाय माटे एक बहुच उत्तम अवलोकन आपूचे। के नानाभाय ना जिना जिना जीवन व्यवहारों माँ धर्म जिवननू व्याकरण प्रगड़त तुदू। आ बहुच अगरू होए छे। एक मानस संस्था उभे करिदे, मकानों रचाई जाए, ग्रांट मढवा माँडे, ये सैलूँ छे। पण एक मनुष्य, एक संस्था ने पोताना आत्मविकास नू मध्यम बनावे, तो ए संस्था के भी होए? एनू बयान ते घडतर अना चणतर मा थे रूँछे। ए अर्थ मा आत्मकथा नी बहुँच मोटी विशेशता थे। कार्ण के गुजराती साहित्य मा नर्मत्ती आत्मकथा नू प्रारम थे। पण मात्मा गांधी नी आत्मकथा आयवा पची एक धौर्ण बन्दाय। आत्मकथा प्रेरक बन्वीजिये। येनी जे नबडी बाजुओ जीवन नी छे, येनी संचालक नी जे भुलो छे, संचालक प्रारम मां अमुक मर्यादावाड़ो होए, ये बधा मां थे आपनने बोधपाटम बढ़ाये छे, अने जे एमने सफडता मेडवी, जे एमने साहस्कर्या, येमां थे पच्छीनी प्रेणा मड़ाये छे, आ प्रेरक्त ये आत्मकथा नो बहुज मूटो गोण छे, गांधिजी नी आत्मकथा मांचो, नानभाय नी वांचो, रविशंकर माराद नी वांचो, बिजय कोई पड़नी, अपने एक वाचक तरीके मां रस्पड़े छे, ते जीवन नी प्रेणा मड़ाये छे एने कारणे, कारण के आत्मकथा मां आत्मनिरिक्षण अने सच्याय, सत्यनो अग्र, ये बहुज नोनपात्र होये छे, आ आर्थ मां नानभाय नी आत्मकथा, नानभाय भट नी आत्मकथा, ते बहुज गुजरात नी जे नोनपात्र, महात्मा गांधि पछी जे नौनपात्र आत्म कथा होचे, येमा येमनु स्थान छे। अवे एक बिजी रिते पन आने आपड़े तपासी शक्के। आ केवड एक व्यक्तिनी कथा होआ छतां व्यक्तिनी कथा नथी। एक शंस्थानी कथा छतां केवड एक संस्थानी कथा नथी। येटलिर के केवड ने केवड दे एक मणुस्य जुए छे ये। ये नी एक प्रबोद कथा होआ छे। एक तरफ दक्ष्णामूर्थी देव नी उपासना चे, दक्ष्णामूर्थी देव शंकर नू चीर युवान युव रूप छे, एतले एनो मंत्र चे, गुरुस्तु मोनम व्याख्यानम, शिश्यास्तु चिन्न संशिया, गुरु बोलता नथी, मोन राखे जे, अवे व्याख्यान मोन के वरी ते हो है, व्याख्यान हो है तो बोलवानू जो है, पण आ गुरु कशु बोलता नथी, अने छता, शिश्यना बद्धाज संशयो दूर थे जाये छे, एना प्रश्णों ना उत्तर मड़ी जाये छे, एनो अर्थ ए थे हो, के गुरु बोले, एन धीकानि करता, ये जिवे, येना जीवन नी असर वधारे थायेछ, आ केवणिशनों रहष्या छे, जितले नाणाबाईर आत्मकथा महां प्रगट्थ है उँच्छे, एतले, नाणाबाईर नो जे संस्था संचालक छे, येनो अध्यात्मेक वइक काश, अने संस्था न वी यह समांतरे चालवाजुए यह आमाँ थी अपने समझाये छे आ बहुज अगरु होये छे के एक संस्था स्थाप्पी यह संस्था चाले यह संस्था डिग्री आपे यह संस्था मा बढ़ीने विद्यार्थी और नौकरी मेड़वे आप दू प्रणमा स्यालू छे पन आ यह दिए अर्थी उत्तम मनुष्य केम बने एक उत्तम नागरिक केम बने यह नानाभई सामये चे यह मनू लक्ष आचे तो आवा नानाभई केम थेया आवेव जीवन धिये ही यह यह मने केम मेडियू एक विजुपन एक विगत तरीके पड़े महत्वनू छे के आ आज थी लगबग सवासो वर्ष पहला नी कथा आचे यह नानाभई आवा केम थेया यह ने जो आपड़े समझिये तो नानाभई आमज वरते क्यो वार्ष हो तो जमके एमना पिता एमना दादा आवेदा क्यो प्रकान्ना मान सो हता यह जो समझिये तो नानाभई आवा केम चे ही सम आप आर्षव पांड किट्लों बदो नेड़ना एक बनतो हतो। छोटा भट बहुत सरफ भागवत कथा करता था। पची भावनगर ना दीवान गगा भाई है। यामने एक धोतियो आई पू। रेश्मी है तो। पचीश रुपिया ए जमाना ने किम्मत हती। छोटा भट न पन रात्रे पोता ना पत्नी चंदुबा ने उठाडी ने के मारू उच्छाव मेना मा देह पड़ी जेश्य। यामना पत्नी ने बहुत नवाई लागी। यामने आजे जे दुरभुद्धिस हुजी। के मने जे दोतियो भेट मेड़ू तु। ये वेचीन में रुपिया भूलतो करी पन जागरूती पना आवी के मारे आऊ नहीं करू जिय। ये मना वडवा त्रिकम बापा भावनगर राजना चारे हाथ बहु मुटा वैद था। भावनगर ना माराज ये ये मने एक तामाना पत्रा उपर लखिया प्य। के आटली जमीन आटला खेतर तमने त्रिकम बापा ये ना पाड़ी ना अना शू के छे आतम जो भाषा आजे आत्मविश्वास मारा जाने पना आवु कई शकाए तमारे मारा चोकराने ब्राह्मन नतिरे आदेवा तमेने वटलावा मागो छो मारे आ जमीन ना जुए पिद्यानी उपास ना ये जमारो धर्म एक वार येमने एक जैन मुनी ने दवाकरी ने साजा के रहा बदा जैन श्राव कोई भेगा थाई ने येमने बे कडा स्वनाना बेट आए पै त्रिकम बापा त्यां थी निकली निलकंड महादेवना मंदिर मा जै आने महादेवना चरण मां बे कडा मुखी दीदा के मारा थी मुँको एनी सारवार करू येने माटे आई भेट ना लेवाए आ जे जागरूती आ जे मुल्यनिष्ठा आ जे जीवन न सादगी बेरा जीवन ना सत्वनों ख्याल येमा थी नानबाय आविरीते केड़वाय आचे आ वार्षो नानबाय ने मड़ायलो च्या येमना पत लगबग 110 स्वरस्पेरा नूचीतर चे घरमा वहवारू माटे कई कराय ये ख्यालन नो तो येमना पत्तिनो नाम शीवबाय शीवबाय ने ताव आयो पन घरमा वहववे कायम दलवूत जुए गंटिये नानबाय कयो आजे हुँँँ दलिश आखा घरमा हो हाथ है आखा घ करने एकलो मुदा आघात लागयो पन नाना भाय ये कयो जो शीवबाय ने ताव चे तो दढ़वानी जरूर चे काण के गेर-गेर घंटी चालती तीने येमा थी लोट मड़ दो पन तो हुँँँ दलिश एक बिजो जे ओक हिस्व चे नाना भाय केम आवा थेया अने आ जो शीवबाय ने गडा मा सोजो आवी गयो वहिद राजे कयो के केड़ू बांशो ने पाके गेलू केड़ू तो हाई सोजो उतर्षे आवे वहु माटे पैसा खर्ची ने एक केड़ू लवा एज ख्याल नो तो एज जमान नो उतो नाना भाय कयो के केड़ू लाविये तो के ना भाव माटे आवो खर्च ना था नाना भाय पाई सोज पैसाट में अजु तो पो थे बनताता था, आने न नाना भाय के पोता ना भाय जूड़ duda वे पंटाना जुड़ा व उपै केड़ू ला पन नाना भाय ना भे नो दे पन नानाबाई डग रहा, आ महत्वनु छे के विरते नानाबाई तेयार थेया, शीवबाई अजो तो ए उम्मर नानी उम्मर लगनो था, शीवबाई आव्या, अने यमने कयू, तमारा जया मित्रों छेने, युग्यमान सो नाथी, यमने सारा मान सो नाथी गणते, तमे येनी संगत छोडिदो, अने नानाबाई ये मित्रों छोड़ा, आजे जागरूती छे, विजी बाई विद्यानी उपासना केवी, नानाबाई मुंबई में बनता था, यम येनू करता था, यमने उग्रीश वखत, यमने मुख्यविशे संस्टूत पणातो, उग्रीश ये वखर शाकुंतल भाई चोशे, आ विद्यानी उपासना चे, नानाबाई ने शेक्ष्पेर बोज गमे, शेक्ष्पेर ना नाटको बोज गमे, नाटक मंडली मुंबई मा आवी, अवे नाटको जो जोवा होए, तो तो ये वखत ने फी पन 30 रुपिया आती, शू करू, नानाबाई नक्के करू, हुँँ शेक्ष्पेर ना नाटक चोईश, अने येने माटे, बे मैना सुधी, एक टंग खाजा, खावानू, एक टंग नो करनाया क्यो, एक टंग ना पैसा बचाया, पन 30 रुपिया खर जी, अने शेक्ष्पेर ना ना नाटक चोया, आ प्रकार येमनी जे विद्यानी उपास्ट ना आती, एक टले के शुरूत यग्न, जीवन ना छिल्ला वर्ष सुधी नानाबाई सतत्वांता था, येमने पातला गाडा मा, इवा इवा विज्णान ना पुस्तक हो वाच्या, तो कोई के पूछिऊ, के तमा विज्णान ना पुस्तक के मा वाच हो छो, तो के के हूँ आइंस्टाइन ने एटला माटे वाचू छो, के आइंस्टाइन अने अध्यात्म, इभी क्या येनों मेड़ छे, आ जीवन ना छिल्ला वर्ष ए आइंस्टाइन ने वाचे मानस, आ शुरूत यग्नमा थी, एटले जुगत्राम्दवे ये उत्तम शिक्षक हो है, तो क्यो हो है? एक विलते घडायो हो है? एक विलते घडायो हो है? एक विद्यानी उपास ना करे? ए नानाभायनों जे घडतन्नों काड़ छे, एनू आपने आएक चित्र जुयू। नानाभायनी खुबी ये आती, के जीवन ध्ये विशेनी स्पष्टता हमने घड़ी वेली मले गेश्य। एमनी पूतानी जागरूती, एमनो अभ्यास, जीवनने जोवानी, एमनी तयारी, जीवनने जे रिते अवलोकन करता था, एटले के पूतानों स्वधर्म के हो छे? कया स्वधर्म माटे ए जीवन जिववा मागे छे? एनी स्पष्टता हमनी वेली आवी गेश्य। एटले जारे एमे थे ने आयवया मुंबई थी औने भावनगन्ना माराजाने मिल्या, पटणी साहिबनी निकटा था, तो के के मारे प्रात्मिक शड़ामा काम करूँछे। यह में थे लो मानस प्रात्मिक शड़ामा काम करे। जो मारे मनुष्यत्वनि केलनि करवी होई, मानस मारे ला जह उत्तम गुणों छे बार्लापा होई, तो मारे मूड़ थी प्रात्मिक शड़ा में काम करूँछे। पुन बहुत सकत विरोध्य हो, प्राथ्मिक्षणाना शिक्ष्य कोईज, भावनगर्ना शिक्ष्य कोईज, इतलो बहुता विरोध्य करियो, के नाना भाय प्राथ्मिक्षणा मत नहीं जाओवा जुए, इतले एमववानी आईश्कुल ना अचारियत है, लगभग एका- काम करियो, अने पच्चिपटनी साभिना के वाथी ए भावनगर्नी कोलेज मा अध्यापक थिया, नाना भाय ग्रीश ने रोम ना इतियास ना बहुश उंडा अभ्यास हियाता, संस्क्रुट्स ना महान पंडित हता, आ नाना भाय ना वर्गो भरवा माटे, जे ए विशे न अना लिदो एवा विद्यार्थिवा आविने बैस्ता, अध्यापक आविने संबड़वा बैस्ता, निवडेला अध्यापक था, एक बिजिरी ते पड़ आने जोव जी, ए जमाना मा ज्यारे एक रुपिया मा आखा गर्नू बदोज खरिदी शकातोतु, एतली सस्ताइना ना जमाना मा नाना भाय ने कॉलेज मा अडिसो रुपिया नो पगार मड़तोतु, पन नाना भाय जोईू, के मारी समय जे बणवा विद्यार्थिवा आवे छे, येमने पोतानी कार्केर दीनू पडियो छे, आमाथी केवी नौकरी मड़शे, आमाथी केवा पगार ये बदाने आकर्शन चे, ये विद्यार्थियोने, पोते सारो मानस्ति शेके नई, येनि तो काई पडिज ना थी, wird रस्पन ना थी, आमाथी येमने चिंतन चैले ये आमाथी ये येमने मंथन चैले आने नाना भाय नेथाये, के जो विद्यार्थियने घरतर लोगाती ही खाहस murdernın आति हुआ, तो मारे छात्रालेईनी श्थापना कर्म नख Canadian आखा गुजरात्मा बोर्डिंगो होती, चात्रली ओनो ता, ए बोर्डिंगो रेवानी औने जम्मानी सगवड आपतीती, पन ए बोर्डिंगो चारित्र घरतर करवानू काम करती नो थी, ननाबय नो तो एउ चात्रली करवुदू, एक बीजी पन विगत नौन पात्रस छे, ननाबय नी त्रण संस्थाओ स्थापी, त्रण संस्थाओ नो प्रारम धर्मशाड़ा मा थे हो चे, आएक बहुन नवाय भरिवुचे, अकासमा चे अपन बहुन सूचक चे, के ननाबय नी ननाबय भावनगर्ना जे रेल्वेशेशन चे, एनि बाजुनी एक धर्मशाड मां चात्रा लाई शरू केरू, यह मने समझाए गयो, मात्रा डोट बे वर्ष मां जे, क्यों बे घड़े नहीं चड़ी शकू, मारे जो आ विद्यार्थियोना चाहित्रा नो घड़तर करू हो है, तो उं कॉलेज में अपन काम करू, और मात्रा चात्रा लाई चलाओ, यह श अवे बद्धोज समय उमारा विद्यार्थियोना आपिश, कुटुम्मा, नात्मा, गाम्मा, बद्ध्य आहा कार्थेग्यो, आनना भाष्यों करेशे, कान के यही प्रतिष्टित, पदवाली और पगार वाली नौकरीज मलवी दुल्लबती, और नाना भाय तो खरेकर अध पड़ेला अध्यापकता, और यही पाच्छों नक्कियों करेशे, के यही प्राथ्मिक्ष्णान दिस्थापना करेशे, येटले भावनगर्ना महाराजा भावसी जी यही बुलाया, और यहीमने कही हुतु, नाना भाय नोदिव छे, मास्तर फरिवा नोकरी लेवा आओ, तो हुँ आपीष्ट नहीं, हजी फरिवार विचार करी जो, जे राजनमना कागड़ी आशे, लेजो पाच्छा, नाना भाई ये, शान्ति थी, एटलूज महाराजाने कहुँ, फरिवार नही आओ, और क्यारे पच्छे, येमने विचार ना करो, येमने कॉलेज नी नौकर करी छोडी, अने एक पहला दक्षिनामुर्ती भवन, ये मातर छात्रा लेयोतु, ये पच्छी विद्ध्यालाई पर स्थाप्ट ना करी, उगणी सोने दसम, आज थी 105 वर्ष पहला, जो आजी हुँछे, अजराक तारिको, आ साल पन याद राखवा जेवी छे, अजू गा गांदेजी भारतमान थी आया, गांदेजी तो पंदरमा आया जाजा, ये पला य्मिणे आ परारम करेउचे, कि चाहरीत राखड़तर करे, इसेची करेयोनी, ये टले, हाकरीज शेलुनोतु, पैसा न थी, मकान न थी, साथिदारो न थी, अने छता यमिने प्रारम करियो अचे। एक यमिने पोता नी आत्मकथा में लेखियो चे, के शरुवात ना दिवस्वो मां केवी-केवी जवाबदारी यमने भागेया दी। यमने लेखियो चे, कणिवार्तो, गुरुवपती पणु, शिक्षक पणु, कोठारी पणु, रसोयो पणु, ठामवासन माननारी बाय पणु यम बनियो चे। अने आ तमाम काम ने अनते रात्रे दक्ष्णामूर्ती ना कार कुन थे नमे ऐसा बोले क्या चे। अने शेट थे ने सही बिलाड़ा पन तान्या चे। आ तमाम काम यमने करवाना आता है। शरु आत्मा पद्धती विशेनी, धिये विशेनी स्पचता हाती, पद्धती विशेनी नोती। तो यमनो संस्कार, ते रुडिचुस्त, ब्राह्मन कुटुमनो अतो। यमना गुरु, नत्थुराम शर्मा, बिल्खाना। यमनी पासती जे हिंदु धर्मना प्राचिन बता परंपराना ख्यालो होता। ये लईने यमने प्राहरम करेलो। आ एक जोवा जेवुचे, के आ मानस्तनो प्राहरम क्या थीचे, आने केवृते जाने के एक पची, एक पची, एक शिखर नुँ आरोहन करता गया है जीवनमा। आ नानभाई नी आत्मकथा एक व्यक्ति ना आरोहन नी आत्मकथा। ये पने ये द्रिष्टिय नौनपाद्रा से। शरुआत्मा थो थोड़ाक उळखिता, मित्रो एना बाढको जता, पची दक्षिनामूर्ति नी स्थापना थे। ये दक्षिनामूर्ति नी स्थापना पची विश्थार थे। त्यारे पन चात्राले उपरे मिने एटलु ध्याना थे। कि विद्यार्थी मोड़ो उठें, कुईक विद्यार्थी गुरुहकाम ना करिऊ है, कुईक विद्यार्थी कुएक भूल करें, तो हैने फाइन फाइन ये दंड, फाइन अंग्रई शब्द से। यहन दंड करवां में आव तो, के आजे तने दूद नहीं मड़े, आजे तने घी नहीं मलए , चोपडह रूट ली नहीं मलए, आजे तने विजू खावानू मलशे , पण शाक खावानू नहीं मलए शजरी में अने आकरता थां ? जमके सवारे बदा विद्ध्यार्थियों गुरु तरीके अमने प्रणाम करे, गुरु पुजा थाए, अब अध्दाज प्राचीन परंपरा थी अमने स्विकारेला, इवा धोनों थी अमने प्रारम करेलो, एमा एक प्रेमशेंकर, भड़कवा अगामन, ब्राह्मन, एना बे अध्यार्थि प्रार्टनाम तो नुरुस्वी प्रसाद, पच्छी टुकु रूप थेगियो, बदा एमने प्रसाजी नामे उड़कता है, प्रसाजी तमे आम संध्यान, प्रार्तनान, ये बदू फरज्यात कराओ छो, अने एमा भूल पड़े, कोईक विद्ध्यार्थि अन्दर जराक बराबर नहीं करिऊ है, तो अने फाइन थातो, दंड थातो, तो तमे आ फाइन करो छो, अने आभी रिते, शाक के दूद के गीना फाइन करिने, तमे आ विद्ध्यार्थि धार्मिक बनावी शक्षो, अरे धार्मिक तो बन्षे, तो मोटा भाईनी साधूता अथा तो तमारा त्याग माथी आ विद्ध्यार्थि होशे, मारे मारा पुत्रो धर्मनो एक कक्को न जाने ने तो चाल शे, पन आ मारा पुत्रो तमारा के मुटा भाई जिवा थाए, इतला माटे मैं बन्वा मुख्या चे, आ एक वाली नू वाक्या, नाना भाई उंगी शेक्या, यहमने अंतर अवलोकन, साचो शिक्षक ते आत्मा निरिख्षण करया वगा रहे शक्तो ना थी, पन आत्मा निरिख्षण करे यह आत्मा परिख्षण पन करे, आत्मा परिख्षण पन पुर्तू ना थी, पचि आत्मा शूधन करू जिए, आ उत्तम शिक्षक कर अने पचि कायम माटे दक्ष्णामुर्ति माथी सजा, इनाम, मार्क, परिक्षाना पढ़िणामों, हरीफाय, अबद धानु यहमने बैश्कार करो। एटलोने आखा गुजरातमा पड़े यह वात वारंबार कया करी। चो के यहमना गुरु हता, नत्थुराम शर्मा, यहने संस्था उभिकराम मदद करेली। यह जमानामा, दर वर्षे पांच अजार रुपयाय मदद करता। यह गुरु, एक वार कवी कांथ, दर गुरु पुर्णि माए बदा विद्ध्यार्थियो साथे गुरु पुजन्नो करेकम राखता है। कभी कांथ आएवा एक दिवस, हाथ माँ डंगो रोलेने। प्रसाथ जी आगुरु तमारा आखे। तमारे घेर एमनी पुजा राखो। बदा विद्ध्यार्थियो ने क्यम फरज्यात पुजा कराओ छो। ननवाय तरत जागुरु थे इया। अने एमने गुरु पुणि माने दिवसे गुरु नी पुजा करे पन पुजा ने घेर। जे विद्ध्यार्थियों रस होए ते आवे। आने कारणे बिल्खा आश्रम मा एटली बदी गेर समझ थे के ननवाय तो गुरु नी जाहर पुजा बंद करावी दिवसे अने तिये दिवसे गुरु पुणि माने दिवसे बिल्खा आश्रम तरप थे तमाम विद्ध्यार्थियों ने मिठाए नो भोजन आपाज़। य आननवाय नो जीवन त्याम जाने त्याग नो जीवन छे छोडवा नो जीवन छे छोडवाना जीवन में एटला बदा प्रसंग हो चे कानके वारंबार येमनी सामय नो एक प्रश्णा अतो कस्मी, देव आई, हवी शाम बिदेव, कया देवने माठे हूं आ हवी? ये टले के आप जे बदू अरपन करी रहा हो छूं। यगनमाँ जे हुम थाए, येमाँ जे पदार्थ हो हुम है, येने हवी कह से। आउंग बदु कोने अर्पन करी रहोँछू, कोने हमी रहोँछू, आ कोने माटे छे। आ प्रष्ण जातने जीवन भर पुछा करी रहोँछे। अन्ने जारे जारे यामने लागियुँ के हूं आनाथी जुदे मार गया छू, अथवा तो आम नहीं तियारे, तियारे हमेने गम्मे एटला विरोध, गम्मे एटला प्रतिरोध, गम्मे एटला जुदा अभिप्रायो पने आमिने आनो त्याग कीरोआ आखे एटले नानाभाई नुजीवन एक रemorते त्याागनुजीवन छे एनी एक कहर्माड आखे वे चार प्रसंगों पूर्ता थाशे, गांधी जी अदेश में आवि गया था, अस्पृत्ता निवारण नी हवा आती, नाना भय नक्के कर्यू, हरी जनोंने में प्रवेश आपशू, इमना गुरू, नत्थुराम शर्मा, जमने सवा बसो जितला पुस्तकों लखेला, ये प अने मुसल्मान अने प्रवेश ना आपशू, एक पुन विद्ध्यार्थी त्यारे प्रवेश माटे आतूर नो तो, आयो नो तो, पन नाना भय जायर करू, मारी संस्तामा, धर्म के जनाती ने आधारे, प्रवेश निशेद नही हो, गुरू बहु नाराथ है, गुरू ये गुस्टो करू, नाना भय जायर करू, वुँ कोई विद्ध्यार्थी ने मारे त्याँ प्रवेश माटे आतकाविश ने, गुरू ने छोड़ू, बहुत आदर राख्यो, जिवन पर आदर राख्यो, गुरू ने छोड़ू, गुरू दर वर्षे ए जमाना प्रवाणे बह केम एक उत्तम केवनी कार, केवनीनु जीवन जीवू होई, तो अंदर पन केम पोताना आत्मस्त्वने मजबूत करूँ पड़े, ये नाना भयनु जीवन जीवन जे, ये अर्थमा नाना भयनी आत्म कथा, वो नान पात्र आत्म कथाश्यू. नाना भय भट, ये जेने ब्रह्मनी उपास्टना करनार ते ब्राह्मन इवा ब्राह्मन अता, येटले येमने, जमके ये जमानों जे वहातो, के ज्यारे अंग्रेज सरकार होआ थी, कोई ग्रांट नोती, कोई मदद नोती, सहस्था चलावी होई, तो काँ कोई तो कोई तमने दान आपे, अनने काँ तमारे दान लिवा माटे जे श्रीमन तो है, येने पासे जवू पडे, येटले नाना भाई ये क्यारेक तो चार महिना, छा महिना संस्था बार्रे होँ पिडू, संस्था जम-जम विकस्ती गई, अर भाई ये, गिजू भाई ये, ग आपकानों बांदवा पिडिया, एटले के पैसानी कायम खें चती, पैसानी खें चती, त्यारे ये लालच पना आवे, अने त्यांज कसोटी छे, के तमे मुल्य साच्वी ने शिक्षन संस्था चलाववा मागो छो, के बांछोड करो छो, ये भी बांछोड, के जे तमारा क जे चारे बाजो जोवा मड़ा शे, हाटडी बांदे ने जे लोको उभा छे, बैठा छे लोको, नाना भाई ने सामे, अबदू खर्ट तो करवानों जो तू, के दानमा थी अबदू खर्ट पुरून हो था, बहुच करकसर थी, सादगी थी चलावता था, ये मा, ये मनी सा जो तमे गरभाधान गुटी का बनावी ने वेचो, तो घणो न अफो था शे, अन नाना भाई, तमारे जा पैसानी खेंच रेश ने, संस्था चलावा माटे कायब, ये मा थी तमे मुक्त था जे शो, नाना भाई कयू, उउए शिक्षन नी संस्था चलावा माटे कायब, शिक्षन नी संस्था गरभाधान गुटी का बनावी ने वेचवानू काम करे, तो ये व्यपारी संस्था बनी जाए, ये मा थी मने बले पैसा मले, ये उउँ काम हो नही करू, जो के आजे जे बनी रहुँचे, अत्यार ना भारत ना संजोगो मा ये नी साथे आने लोट्री नी करती, लोट्री नी टिकेट काड़ो, ये थोडुक तो कोईक ने इनाम मले, पड़ तमने खासी आवग थाए, ये जे लोट्री वाड़ा आता, ये मने ये म कईऊ, नाना भाय, तमे जो आकरो ने, तो लोट्री बहुँख खपे, टिकेट बहुँख खपे, अन लोट्री माजू न थी मानतो, प्रजाने तमें आवा खोटा रस्ते लई जाओ, अने एनी अरामनी कमाणी माथी, उमारी संस्था चलाओ, तो इस शिक्षण संस्था नारे, एक दक्षिनामुर्तिदेव नी उपास नारे, अने यह मिने ना पड़ी, त्रीजोकिस्व यह ना स्वामिनाण मंदीर, यह नी वच्चे केस चालते होतो, ए केस माँ भावनोगर राजना दिवान, प्रभाशंकर पटणी, यह नीड़नायक अता, नाना भय पटणी साहिब नी बहुँ निकट अता, अने जो नाना भय भलामन करे, तो पटणी साहिब, केस ने जे मंदीर तर आपशो, यह ना तरफ जराक नमे, तो यह मंदीर ने लाब थाए, आ घटना उगनिशने वीश आसपास नीचे, आज ती पंचानू वर्ष पेरानी, कितली रकम नी यहमने उफर करवा मावी थी, नाना भय तमे जो पटणी साहिब ने आमारी भलामन कर्शो, तो आमे तमने आपशो, आपशो, पंचानू वर्ष पेलाना बे लाग छे, संस्था माना ना भय यह पाड़ो करवाना जे उपड़त, कोई श्रिमंतो ने मड़वाना जे उपड़त, दान ना ले उपड़त, एटली मोटी रकमाती, नाना भय यह कई हूँ, हूँ आओ पक्षपात करीने, एक धर्मनी, एक संस्थाने मदद थाए, और बिजी संस्थाने अज्याई थाए, यह उपग्ड़ुना भरी शकू, तम्हे मने बे लाख रूपिया नी भले उफर करी, हूँ आननी स्विकारी शकू, मारी संस्था गरीब रशे, मारी संस्था दान मेड़विने चलावीश, पड़ू, खोटू का पग्ड़ू नी भरू, आ संस्थाने तेजस्वितानों पाय होई यह चे, मुख्य मानस नी आ मुल्य निष्टा जो होई, तो संस्था हो तेजस्विरे, काण के यह प्रलोभनों ने वश्ट नत्थाता, एक बिजी रिते पन जो आजेवू छे, के दक दक्ष्णामुर्थी यह शू नववू केरू, दक्ष्णामुर्थी केम आखा गुजरात मा छवाए गए, जेने गांधीजी ना, जेने काका साहिब ना, अने आनन्शंक द्रून आशिर्वाद मिला, प्रसनत आमडे, यह केम थायू, कान के नानाबय ना साथियो, गिजु चमने विद्यावे रम्रम्यम मानताता, यह वक्ते आखा गुजरात मा ने पछी भारत मा पन, यह संदेश गयो, के बालको ने मार्शो नी, बालको ने विवडावशो नी, यह संदेशो गयो, के बालक ना मानस ने ओढखो, यह संदेशो गयो, के बालक नी अंदर जे दक्षानने योद्ना सफी बदारे जे औस साधान बन्यू, जे गुchosरातमाह अभी रिखते प्राचिन काड मा रुषियोना अश्रम मा आती वर्तमा cudल की पेडियों इपेडियों जे भूसाय गयुक हुत्य। ते शिक्षक औने विद्यार्थी नो आत्मीय सम्मन एक परिवार्भाव आब धाने कारणे दक्ष्णामुर्ती सिद्धिना शिखरे पोंची सफडताना शिखरे पोंची औने आब दू नोनपात्र ये छे के उग्णिश्वन दस्मा नानभाय संस्थानी स्थापना करी औने उग्णिश्वने साडत्री सुधी मां सत्यविश्वरस मां आखा गुजरात मां दक्ष्णामुर्ती शिर्टोट नी संस्था बनी गे आवी संस्थाओ नी एक करणता पना होई छे आ संस्थाओ ते केवल डिग्री आपनार संस्था अमुक विश्य बणावी नाकनार विद्यार्थियोनु मनुष्य तरीकेनु घडतर करनारी संस्था अन्य जे मनुष्य घडतर एक केंद्रमा राखीने पचे आख्षो बाकीनु परीगुपर वदु गोठवे जी एवी संस्थाओ चलावनार मांसो नी अध्यात्मिक तानों पन सतत्विकास थेया करवा जेम दक्ष्णामूर्थि तुटी ये पाण संस्था संचालन मांटे समझवा जेवुँछे संस्था संचालन मां नानभाईय पोतेज नाद्यो छे अमारा काम थी अमने मलेला यस थी अमारी आवड़त थी अमें फाटी तो नोता गया दक्ष्णामूर्थि देवी दक्ष्णामूर्थि जेवी संस्था ना विश्था ने पहुंची वड़वा मांटे कारिय करतावना अंतरमा अध्यात्मिक्ताना पाया उंडा नखावा जुए ते अमारा जीवन मां नखाया ता खरा अन्य तम्हें जो के केविर थे नाना भ प्रेश्ण ना एक पची एक पड़ खोलता जेता हुए दक्ष्णामूर्थि संस्था तुटी एनू आ प्रुथक करण ते संस्था संचालननू वियाकराण छे अमारा कार्यकर्ताओन घर मां अमारा चात्राले मां अमारा रसोडा ने वणांत मां पुस्तकाले मां ने विभागी ओफिसों मां बद्देज जे अनिष्टनों में विरोध करता था ते अनिष्टों पेसी गया अमारा व्यक्तिकात जिवनमा एज अरिफाए, एज कातिल अरिफाए पूर जोस्ती दाखल थाए अमे शिक्षन, शाफ्ट्रना जेट़ा प्रैयोगो करता था तीटला जाग्रहती जिवन, शाफ्ट्रना प्रीयोगो नवता करनता यहने पेनामे दक्ष्णामूर्थी तू आह यहमनु जे प्रुथकान छे के संस्थानू चणतर और व्यक्ति नू घड़तर इस साथे साथे थूजिए। जो शिक्षण संस्थानी अंदर काम करनार मानस नी अध्यात्मिक उर्जा बत्ती न जये। यहनी जीवन विशे नी स्पष्टता बत्ती न जये। यहनी जीवनने जोवानी जे एक सूज अने द्रश्टी छे ए विकस्ति नो जये। तो आँ आखो मामलो अहंकार्णो मामलो बनी जये। अन्ने ए संस्था उपरती रूडी रूपाड़े गम्मे ऐटली होय। अंदर थी उदै खादेला लाकडा जीवी थतती जये। आजे आखो प्रुथवकाण छे। यह अद्भूत प्रुथवकाण छे। अन्ने एतले ननाबाई गुरुने छोड़या, ननाबाई बिजीवदी लालचो छोड़ी, पैसा छोड़या, पोते अवी कोलेनी नोकरे छोड़ी। यह मज अन्ने आ देश मां गांधी जी ने काणने नई तालिम, यह अर्थ मां केवड मैकोलो नो विरोधातो, अंग्रिजी केवणी नो विरोधातो, यह मनो तू। जे केवणी विद्यार्थी ना मन, रुदय अने आतने, एक्की साथे केवड़वे, एटले के सर्वांगेन केवड़वनी, तेज साची केवड़वनी इछे। आ नानाभाई ने गड़े उतरू, नानाभाई जेनी शोध करता था, एमने देखाय। एमने एपन देखाय। गांधिजी ने काने, के साच्यू भारत वर्ष गामड़ा मासे, तो ग्राम समाधनी वच्चे जेने, आपने काम करूँ जिए। साच्यों मा थी कोई तेयार नाथिय। अने नानाभाई एक ला, आम ला, एलेके सवन्गड नाशियोर नी पासे, त्याँ आविने, एमने एक शुक्याई नव पगलू बिरू। जेनी पासे बैंक बैलेंज नाथि, जेनी पासे साथियो नाथि, जेनी पासे मकान नाथि, अने जीवन अर्धो तो पूरू थाईगियोची, ए नाना भै, आमलानी अन्दर, ग्राम दक्षना मूर्ती स्थापे चे। तिया दक्षणामूर्थी एती है, आमा ग्राम शब्दा उमेरायो, ग्राम दक्षणामूर्थी, आ आर्थमा एक बिजु मोटु पगलु अतु हो एगनो अपने जोयू के आवी प्रतिष्टीत संस्ता, ये वक्ते एना मकानों ने बदाने किम्मत गणिये, ओगनेशन साड़त रिष्मा तो लगभग छो लाख रुपियाना, साध्नों मकानों, आतली प्रतिष्ठा, इवी संस्ता ने छोड़ू ए अध्यात्मिक बढ़ होय तोज शक्या छे, नाना भै ए छोड़ी ने गांधी जीना बोल उपर आमलानी अंदर एक नाना गामडानी अंदर पांच जया निवस्तिनों गामत हुए, त्या आवी ने बेठा, एकड़े एक थी प्रारम करो, चका के अमने प्रात्मिक शड़ा सोपाई थी, जे रोम नो इतियास बढ़ानार महा पंडित ये चका चके नी वार्था थी आमलामा शरुआत करी, पन दक्ष्ना मूर्तिना शाखा तरीके, एक वरस्त दर्मियान अमने ख्याल आयो, के पोताना साथिदारों तो जुदूर विच जेशे, अब दा भंडोल आमला ले जेशे, कोई नना भैने साचा स्वरुप्मा नहीं समझेशे क्यों, नना भै ये एक वरस्त पची ट्रस्टी मंदन नी बेठक बोलावी, औने एक साचो ब्राह्मन, एक ब्रह्मन उपासक ब्राह्मन, एक साचो केवनिकार, जे कई शके ए वेने मने कया, आ दक्षणा मुर्ती मा थी बद्धूज मारे माटे शीव निर्माल लिया छे, मारे एमा थी पाइभार कशुद जोईतू ना थी, दक्षणा मुर्ती नो समाराल शाहे करेलू, एक काल्पनिक एउँ चित्र दू, बस मने एक दक्षणा मुर्ती नो आ काल्प जे चित्र छे, ये तमें आपो, मारे बिजु कष्षुज जोई तुम अधिया। आजे त्याग छे। मैं कहिए। के नानाभयनु जिवन ये त्यागनु जिवन छे। छोडवानु जिवन छे। छोड़ताज गया छे। अने जेम छोड़िए। गितानी अंदर भगवाने कोल आपो छे। जे अनन्य भावे मने बजे छे। तेना योग अने क्ष्यम नी चिंता हुँ करूँ छू। पण आ अनन्य भावे भजू। आवी अंदरनी एक श्रद्धा ये नानाभयना जिवन मा से। अने यहमने केवड दक्षनमुर्थी देवनी चबिलाई अनने ग्राम दक्ष्नमुर्थी नो प्राराम केरू। गामडा देक्षनमुर्थी केवशी होय तियनो प्राराम केरू। एमा जय प्रियोग अँझे थेाot ये नई तालिम ना प्रियोग वाता है। गुजरात मा नई तालिम ने आविरिते स्थीर करनार। आविरिते प्रियोग शिल अनेक भुमिकाव मती पसार कहीने। येनु साचुरूप के वह है शके। ये ननभाय अनन मनुभाय पंचोडिये मले। अने पचीदी मुलशंकरभाय, नप्रभूच, आ बदा साथियो पने येमने मिल्या। अने ये बदाय मलिने। अद्भूत ये नई तालिम नो प्रियोग आधारित नक्षो येन्या गुजरात मा स्थीर केरव। आ बहु मोटु येमनु प्रदान छे। एक बिजरीते पाण आने आपने जोगु जुए। के नानाभाय जे रीते विचारे छे। नानाभाय जेरे भावनगर छोडियो। आने आमला आववानु पसंद करियो। त्यारे येमने अनेक लोक होये। काणके त्यारे नानाभाय त्यां सुधी मां गांधिजीना केवा थी बे वरस मांटे गुजरात विद्ध्यापिटना कुल नाएक पन थे आता। येटले का आजे जेने आपने वाइस चैंसलर कहिये। स्वराज पछे दोट पना बे वर्ष मांटे डेबरभाय ना प्रदार्म नलमा शिक्ष्ण मंत्री पन थे आता। पन येमने लाग्यू मारू काम मारा विद्ध्यार्थियो वच्चे छे येज मारे करूँ जीए। इटले ज्यारे येमना विद्ध्यार्थियो माध्यमिक शडा माध्य आमलानू काम ये माध्यमिक शडा करक्षानू छे। तो एमने लागियू के हाय उच्च शिक्षण नू काम करूँ जी है। उच्च शिक्षण नू काम करवा माटे पन ये वक्ते पन एमने अनेक लोग होये आमंत्रनापितु कमारे तेया फरदरूप जमिन छे पाने छे वगेरे। तेयारे एमने सनोसरामा लोगभारती नामनी संस्था शापी। अने लोगभारती नी संस्था स्थापती वक्ते नानाभाय नी उम्मर एको तेर वरस नी आती। आहमने त्रीजू पगलू करे। के नई तालिम प्रमाणे नू उच्च शिक्षण के हुँ है। अलबत आत्मकाथामा येनू वणन प्रमाणमा मरिया दिच्चे जेत्टू दक्षणामुर्ती नू वधारविगते छे। पण केवणीनू राष्टी रूप केव हुँ है। समाज सेवा सुधी केवणी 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 ते विश्तरी शके। श्रम आधारित केवी हुए। येनू नक्षो लुगभर्ती द्वारा पायो। ये तपास्वा जेवुँ छे के एकोतेर वर्ष्णी उम्रे माना सामाज रिते निवरूती तरफ वडे। त्यारे ये नव प्रयाण करेशे। अन्ने नव प्रयाण एक अद्भूत्री थे येमने आ लुगभर्ती ना पाया। लुगभर्ती येटले केवी होय। लुगभर्ती शेने माटे छे येना आधर्शो आप्रे। येटले उमाशंकर जोशिये नाना भाई ने अंजली आपता कयो छे। के नाना भाई जिवा पूर्शो ना जीना विवेक भिर्या वर्तनमा धर्मनू व्याक्रण प्रगड़ थाये छे। जे नाना भाई भाउनगर ना महाराजाने कुत्री आति अने गलूडिया बहुच शरस अता अने गमी गया पन विद्ध्यार्थियों ने बहुच गमता था अने लेवा आवनारा जे शिकारी होता अने दबान करिऊ अने पच्छितों बढ़जबरी करवाना आता अने भाउ आत्मबढ आमला मां बेठा गमलो नामनो एक बारबटी होतो एक गमला ये गामना किटलाक समरुद्ध खेडुतों ने मारबानो नक्की करेलू नाना भाई ने खबर पड़ी अम गमलो ज्यांती आववान होतो त्या रात्रे अंधारामा मात्र पंचियों पेरुच अने जन आने अमना साथिदारो खे गमलो आभी रहो खे अने जुए खे के नाना भाई खे पंचियों अटलाव अंधार हो खे कौन खो तो के हूँ नाना भाई तो के नाना भाई मा रहे तमने काई नति करू तमra अटी जाओ वनहें गममा जवाडो च्चियों आगांम भाई घु 확ाए ऴया तो के सुदु हूँ आजे आपने माध्यमूनों विचार करिये छिए, त्यारे अंग्रेजी माध्यम बाऊज तोज केंद्र सरकार्त रप्ती मदद मड़ाय हुग तो, यह उएक कोर्स होतो, नाना भाय ये कहिऊ, अमने बदु मान्य छे, अमारा विद्यार थियो मात्रु भाष्यमाज बनशे। केंद्र सरकार्त रप्ती त्रण लाख रुपिया नी मदद मड़ते ती, यह मने डॉक्टर स्रीमाडी त्यारे केवनी मंत्री आता, भारत ना, यह मने कयो, तमारो अभ्यास्क्रम पाच्छो लई जाओ, अमारे कशुद जोयतू नथी, अमे जे एक बे मकान बाइद्या छे यह पन तमने पाच्छा आपी देजिए, आ केवाने जे हिम्मत, आमाटे कुटम माँ, नाती माँ, समाज माँ, आक्खा जाहर जीवन माँ, नानावाई जे आत्म बढ़ बतावे छे, यह आत्म कथा माँ, पदे-पदे आपने जुवा मड़ा छे, एक पिशेर किस्थो मजाना छे, नाना बय एक वार भावनगर मा आताने हरीजन बास मा गया, गेर आयवा, रात रे हरीजन बास मा बदी वाथो करी नें, मले नें, इटलेयआ अम्ना पत्नी अज़्वा़िबा, ए अज़्वड़िबा ए कह हुए हो, के हरीशन बास मां थि पच्छी घर मा आवो नाना भाय के हात्पक दोईश स्नान न थी करवानों काण के हुँ रिजन वासमा गयो अटले अबढ़ाय गयो युँ मानतो न थी तो अझ वाड़ी भाय अपना आगडा राख्यो के तो में घत रेमा नहीं आवा दोॅ माटले आप नाना भाय के कोछ्णो हवा अधी सिस्ट तो एना उपन नानभाय कोथरो पाथरी ने सुई गिये। थोड़ी वारतीने अजवाड़ी वापने एक बिजो कोथरो ले नायवा और अने बिजी ओटाने बिजो भागतों पके तेरे बिजी वाजो ओटो हतों एना उपने पोथर पने अने आमने कही हूँ तुम्हे जो कोथरा उपर सुवाना हो तुम्हों थोड़ी पथारी मा सुव। आ अजवाड़ी वापने क्यारे नानभाय बढ़जबरी आयमके करूज जुए यो दबान करूनोतु अने क्रमश्य अजवाड़ी बन बढ़लाया। अजवाड़ी बाप पच्छी अबद्धामाती मुक्त थेगे। आ घर थी लईने समाज सुधी के विरते एक उत्तम केवणी कार अबदू करी शके। एटले चुनिलार मढ़ियाये नानभाय विशरी बहुँच गेर समझेती। के नानभाय तो प्राचिन वादी छे, नानभाय तो पुरातन वादी छे, नानभाय आधुनिक नथी, आधुनिक ताने ये समझीशकता नथी। येमने आत्मकथा वाची ने चुनिलाल मढ़ियाये अध्भूत येमने अंजली आपी छे। आ घरतने चनतर एक बंडखोर मर्जादी नी आत्मकथा छे। जो बंडखोर होई तो ये मर्जादी ना होई और मर्जादी होई तो बंडखोर ना होई। नानभाय नी अंदर आ एक विशिष्ट येवू संयोजन थे। के प्राचिर मुल्यों नी येमने बराबर खेवना छे अने अर्वाचिन जीवन ने ये बराबर समझे छे। आ जे बनने वस्तु भेगी थाई छे नानभाय मां। दर्श्यक है मनुभय पंचोडियमने कद्बूत अंजली आपी छे। के नानाभाय मां सिद्धान्त अने व्योवार नो जे संयोजन नतु। जे समनभय अतो, जे सम्तुला नतु। ये में बिजा कोई नामां जोई। आप्रकारे आत्मकथा ए आत्मनिरिक्षण मां थी केडवायली जागरूति मां थी संस्था क्यारे तूटे चे। गुजरात नी केडवणी ना इतियास मां आ एक अमर पुरुष्ट छे। के एक मानस किवरे ते संस्था उभी करे। किवरे ते सिद्धान तो जाडवे। अने आ आत्मकथा आपने केम अपिल करे छे। आपने एक समझेवा जेव। आत्मकथा मां किटलाक गुजराती मां एवा जानिता लेक्को छे। कि जेमने आत्मकथा मां पोतानों अंकारत प्रगट करे। जाने पोताना थी मोटू कोई छे। आत्मकथा मां सत्यपृति अने पारदर्शक्त यह मुख्य निशान छे। तमे सत्यने संपुणपणे ना पाड़ी शेक्ता हो, पर सत्यने पाढवा मांटे तो प्रेत्नशिल हो जे। अने पारदर्शक्त। तमे कशु छुपाओ ने, कशी अतिश्योक्ति ना करो, अतिश्योक्ति यह पन सत्यनुखंडांचे। तमे आप वड़ाय करो, यह पन सत्यनुखंडांचे। तमे जे क्यवाजे हूँ होए। जेम नाना भाईये पोतानी बागाय, पोतानी अर्ण आवड़त, शरु आत्मा पोते करेली भूलो, निसंकोच पने प्रगट करीचे। अरे, यहमना बेपत्नी ना उसान थेया, अने त्रीजी वकट लगना करवा के नहीं, अने इमने सम्मती आपी। त्यारे आत्मकता में लगे छे। कि हूं बार्थी तो जे बोलता होतु। पन मने परणवानी वास्ना आती माटे जूंत्री जीवारपईड़। आ स्विकार करवो यह पारदर्शक्ता छे। यहमन थी अध्यत्मिक तानों विकास थाये छे। यह टले आ गुजराती भाषानी अद्बुत आत्मकता छे। जो के आत्मकतामा अत्यरतो यह वधारे चर्चा न थी करतो पन बहुत साधी भाषामाँ पन यह भाषामाँ जे सचूरता छे। यह गुजराती तळपदा काठियावडी गध्यनी छे। अने यहना कैनाननी जीवननी एक अध्यत्मिक तानू बाल छे। जो यह केए चे संस्थाव मठ बने चे त्यारे प्राण उडी जाए चे अने खोखू गंधावा लागे चे। बल बली संस्थाव माँ बने चे। अने अमें सो उच्च जीवन ना पूझ को बनवाने बडले अक्कल ओशियारी ना पूझ को बिन्या एने कारने संस्था तूटी। आवी पारदर्शक्ता अंदर अने बाहिया बनने दरश्टी ये पारदर्शक्ता ये माटे उँँ जराई अतिशक्ति विना कैश के गांधी जीनी आत्मकथा पचेनी आ नोन पात्र आत्मकथा जे येने वातनार ने माटे ये प्रेणादाई बन्छे ये तलुने पंडे आत्मकथा वातनार जीवन मां समझण आने उच्सा पाम शे आभी आ गुजराती नि घडतर और चटतर ये नानाभाई नी ने पणु गुजराती नी पण एक नोन पात्र आजे ये प्रस्तूत भुषिवमाय प्रस्तूत रे ये भी अद्भुत Feld आत्मकथा जे ये अर्थम आपना नाना भाई ए गुजराती भास्टाने अने आपना सव उपर मोटु रून आपउछे एम मुँ मानुछु अवा नाना भाई ने आपने फरी फरी वांचिये एमनो अन्यसाहिते पनवाचिये झांचिये एमना भाई भाई पहस्टाने